नमस्कार दोस्तों GDS के लिए 12 24 36 फाइनेंशियल अपग्रेडेशन स्कीम 2024 15 मार्च से लागू हो गया है। इसके बारे में हमने पूरा डिटेल देखा था पिछले वीडियो में। और जिन ग्रामीण डाक सेवकों की सर्विस 12 साल 24 साल और 36 साल हो गई है, उनके टीआरसीए में मतलब सैलरी में एक अलाउंस को ऐड कर दिया गया है। अलाउंस मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उसमें कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं है। जिस तरह से आपको कोई एचआरए या फिर कोई भी अलाउंस, साइकिल मेंटेनेंस अलाउंस दिया जाता है, उसी प्रकार से 12, 24 और 36 साल होने के बाद एक एक्स्ट्रा अलाउंस आपके पे स्लिप में जोड़ दिया जाएगा। जैसे 12 साल में 360, वो हमने सब देखा था पिछले वीडियो में, आप देख लेना कि क्या कितना है। इस वीडियो में हम इसके जो बुलेट पॉइंट्स है, जो तीन पॉइंट्स है जिस पर यूनियन का ध्यान जाना चाहिए और यूनियन को इसके बारे में संज्ञान में लेना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा ग्रामीण डाक सेवकों के लिए फेवर में नहीं है। इसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे क्या है। ये बहुत ही छोटा सा इन्फॉर्मेशन होगा आप सभी के लिए, क्योंकि ग्रामीण डाक सेवक की हक की लड़ाई ये कमलेश चंद्र कमेटी रिपोर्ट ने भी सौंपी थी और ये बहुत दिन से पेंडिंग था। दोस्तों ये लागू तो हो गया है, लेकिन 12, 24, 36 जिस तरह से कमलेश चंद्र कमेटी ने रिकमेंड किया था उस प्रकार से इसको लागू नहीं किया गया है और लगभग सारे ग्रामीण डाक सेवक इसका विरोध कर रहे हैं दोस्तों, और यूनियन को भी इसके बारे में संज्ञान लेना चाहिए। तो देखते हैं कि क्या क्या है इसमें। देखिए कंटिन्यूअस एंगेजमेंट की अगर बात करें तो बात यहाँ पर कंटिन्यूअस एंगेजमेंट की होती है, क्योंकि 12 साल, 24 साल और 36 साल सर्विस की बात करते हैं। तो देखिए सबसे फर्स्ट पॉइंट में put off period, put off duty period and unauthorised absence will be treated as break in engagement unless condoned by competent authority. के बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपसे बताया था कि जो पुट ऑफ ड्यूटी पीरियड होगा और अगर अनऑथराइज्ड एब्सेंस भी होगा तो ये कंटिन्यूअस पीरियड में नहीं आएगा, कंटिन्यूअस सर्विस पीरियड में नहीं आएगा, इसको सर्विस पीरियड से माइनस कर दिया जाएगा। तो ये एक माइनस पॉइंट है। सेकंड में देखिए, इस पर भी यूनियन को ध्यान देना चाहिए। और सेकंड में देखिए, above condoned periods will not be constitute as break in continuous engagement leading to forfeit of past service. However, condoned periods will not be counted towards the length of engagement. Second point में दिया है दोस्तों, अगर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो पुट ऑफ ड्यूटी पीरियड है या फिर अनऑथराइज एब्सेंस है इसको माफ भी कर देते हैं तो भी ये कंटिन्यूअस एंगेजमेंट पीरियड में नहीं आएगा। However, condoned periods will not be counted towards the length of engagement. तो ये भी एक माइनस पॉइंट है, ये नहीं होना चाहिए, ये नेगेटिव वे में ये रूलिंग को लिया गया है। थर्ड पॉइंट में देखिए, तीसरे में क्या है, case of provisional engagement followed by regular engagement after completion of the prescribed formalities, verification of documents, date of engagement will be taken as the date of joining. तो ये तो ठीक है दोस्तों, जो डेट ऑफ एंगेजमेंट है वही आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग ली जाएगी। नोट में देखिए, senior GDS officials verification report will not be available in the PF of the GDS. Ensure the availability of regularization memos for all the strike periods. जो स्ट्राइक होता है ग्रामीण डाक सेवकों का, यूनियन की तरफ से जो स्ट्राइक पीरियड नोटिस में दिया जाता है डिपार्टमेंट को, आपको पता है कि अभी जो स्ट्राइक हुआ था 12 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर तक 2023 में, उसमें बहुत सारे ग्रामीण डाक सेवक को पुट ऑफ किया गया था और रूल 8 के तहत, रूल 23 के तहत उनको टर्मिनेट कर दिया गया था, बहुत सारे ग्रामीण डाक सेवकों को।
तो वो एक तरह से क्या हो गया, ब्रेक इन सर्विस में आ गया। तो जिसका 12 साल, 24 साल, 36 साल हुआ होगा, जो GDS टर्मिनेट हुए थे या जो पुट ऑफ हुए थे, तो वो वाला जो पीरियड होगा इस कंटिन्यूअस सर्विस पीरियड से माइनस हो जाएगा। तो वही यहाँ पर बताया गया है, अगर स्ट्राइक में ग्रामीण डाक सेवक पार्टिसिपेट करते हैं तो उनको एक रेगुलराइजेशन मेमो इशू करवाना होगा ताकि उनके स्ट्राइक पीरियड को ब्रेक इन सर्विस न माना जाए। उसके लिए उनको मेमो इशू करवाना होगा कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से, तभी उनके स्ट्राइक पीरियड को भी कंटिन्यूअस पीरियड ऑफ एंगेजमेंट माना जाएगा, कंटिन्यूअस सर्विस पीरियड माना जाएगा। इस पर भी यूनियन का ध्यान आकर्षित होना चाहिए। और ये जो बारह चौबीस छत्तीस का फाइनेंशियल अपग्रेडेशन दिया है ग्रामीण डाक सेवकों को, इसमें यूनियन को हस्तक्षेप करना चाहिए और इसमें कुछ जो माइनस पॉइंट्स है जो ग्रामीण डाक सेवक के फेवर में नहीं है, उस पॉइंट्स को इस Scheme से हटाना चाहिए ताकि आगे चल के ग्रामीण डाक सेवक अपनी हक की लड़ाई लड़ सके, स्ट्राइक कर सके और पीसफुली जो डेमोन्स्ट्रेशन होता है, धरना प्रदर्शन, वो भी कर सके। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।